Tikriborder ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਚੌਧਰੀ ਜੋਗਿੰਦਰ ਕਾਸੀ ਰਾਮ ਨੈਣ ਜੀ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਆ। क्या कहना चाहेंगे, आज मीटिंग में क्या बड़ा फैसला लिया गया?
आज सभी फैसले जो अहम फैसले थे, जो आज की हमारी मीटिंग है वो पूरी महत्वपूर्ण मीटिंग थी। इसके अंदर जो आने वाली उनतीस तारीख का जो कि संयुक्त मोर्चा की तरफ से फैसला पहले लिया गया था, उसके दौरान जो केंद्र की सरकार के द्वारा, प्रधानमंत्री के द्वारा जो हमारे तीन का कृषि काले कानून वापस लेने का ऐलान हुआ, उसके बाद आज की हमारी मीटिंग हुई है। इसको उनतीस तारीख का जो फैसला था वो चार तारीख की मीटिंग के लिए पोस्टपोन कर दिया गया है। और इसके अलावा एम एस पी हमारी फसल खरीद गारंटी का महत्वपूर्ण कानून में से एक है, वो हमारी मुख्य प्रमुख मांग थी पहले से भी। तीन कृषि काले कानून और एम एस पी फसल खरीद गारंटी का कानून लागू नहीं होगा तो किसान की घर वापसी नहीं होगी। उस काम बात के ऊपर पूरे देश का संयुक्त मोर्चा किसान आज भी स्टैंड करता है, वहीं खड़ा है। और जो हरियाणा प्रदेश की भूमि के ऊपर जो ये पूरे देश का आंदोलन लड़ा गया, अहम रोल हरियाणा का होने की वजह से हरियाणा प्रदेश के केंद्र की सरकार बीजेपी की और हरियाणा के अंदर भी बीजेपी और जेजेपी की सरकार है, उसकी तहत ही हरियाणा के नौजवान युवा किसान साथियों के ऊपर पैंतालीस से हज़ार से ऊपर के केस लागू किए गए हैं। वो संगीन धाराओं के तहत केस लगाए गए हैं। तीन सौ सात जो आजीवन कारावास तक के भी हैं, संपत्ति का उनके ऊपर कुर्की के आदेश भी इस तरह से हो सकते हैं कि वो किसान, ये हमारी बात है कि संयुक्त मोर्चा की तरफ से पूरी ये मांग है कि सरकार जो टेबल टॉक पर बात करती है तो छह मांगे हमारे संयुक्त मोर्चा की तरफ से पहले प्रधानमंत्री को चिट्ठी के रूप में भेज दी गई थी। उन्हीं के तहत आज कुछ बातों पर प्रधान केंद्र के कृषि मंत्री बोले हैं, लेकिन बोलने से हम विश्वास नहीं करते। जो फैसला हो वो टेबल पर बात की जाए उसकी। इसीलिए राज्य केंद्र की सरकार को उनतीस तारीख से लेकर के चार तारीख का जो बीच का समय दिया गया है कि ये सरकार लोगों में वहम पैदा ना करे कि हमने कृषि के काले कानून वापस ले लिए हैं, किसान अड़ियल रवैये पर अड़ा हुआ है। हम अपने उन्होंने दो कदम किए हैं तो हम भी कुछ समय और सरकार को, केंद्र की सरकार को देना चाहते हैं कि उस समय के रहते किसान से बातचीत करे और उसके ऊपर जो भी हमारी मांगे लिखित रूप में दी गई हैं उनके ऊपर विस्तार से चर्चा के लिए किसानों को बुलाए और किसान संतुष्ट होगा तो ही घर वापसी की बात करेगा, नहीं तो किसान अपना छः महीने का राशन वापस से लेकर के आ चुके हैं। और कल हमारा एक वर्ष का इस आंदोलन को पूरा हुआ छब्बीस तारीख को पूरे हरियाणा और पंजाब का मातृशक्ति नौजवान युवा साथी लाखों की संख्या में कई हज़ारों ट्रैक्टरों के साथ, ट्रॉलियों के साथ, गाड़ियों और ट्रेन के साथ यहाँ पहुँचा है। उन सभी साथियों के आप मीडिया के माध्यम से मैं धन्यवाद करता हूँ दिल से। और जो आने वाले समय में हमारे खेती का जो समय था कटाई और बिजाई का वो हो चुका है। अब हमारे किसान बरादरी के पास लंबा समय है, वो इस काम के लिए पूर्ण रूप से अब तो इनके अंदर हौसला भी बढ़ चुका है कि ये किसान जीत हासिल कर चुके हैं, चाहे प्रति पचास प्रतिशत ही हो, वो जीत हासिल कर चुका है। इसी के तहत हमारे किसानों का हौसला बुलंद है और मैं सभी किसानों का धन्यवाद करते हैं के साथ साथ अपील भी करता हूं कि आप लोग इस उस समय तक जब तक हम एम एस पी फसल खरीद गारंटी पर पूरी मोहर ना लगवा लेते, आप पूरा हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, राजस्थान का किसान इसी तरह से एकजुटता के साथ डटा रहे। सरकार एक एक दिन गिन रही है। अब सरकार के ऊपर भारी हो रहा है कि आने वाला जो कुछ प्रदेशों के अंदर चुनाव है उससे पहले एक किसान की एकजुटता, वो कहते थे कि मुट्ठी भर किसान है, इस मुट्ठी भर किसान ने, हरियाणा पंजाब के किसान ने जो पूरे देश की आबादी का कुछ प्रतिशत है, उसने पूरे देश के प्रधानमंत्री को मजबूर कर दिया है कि जो एक दुनिया के इतिहास में, हरियाणा भारत के इतिहास में पहला ऐसा कानून है कि जो एक वर्ष के अंदर वही सरकार लागू करती है, उसी सरकार के अंदर उसको वापस करने पर प्रधानमंत्री ने मजबूर किया। इसी बात के मैं पूरे देश के किसानों का धन्यवाद करता हूँ।
ਠੀਕ ਹੈ, ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਯੋਗਿੰਦਰ ਨੈਣ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਸੀ। ਹੋਰ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ, ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ Akaalchannel.